नमस्कार दोस्तों, चैनल में आपका स्वागत है। तो आइए सुनते हैं आज की कहानी Lajwanti, जिसके लेखक हैं Rajender bedi. कहानी विभाजन के समय औरतों पर हुई त्रासदी को दर्शाती है। अगर आपको कहानी की प्रस्तुति पसंद आए तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना प्रोत्साहन दें। तो आइए कहानी की शुरुआत करते हैं। ऐ सखी, ये Lajwanti के पौधे हैं, हाथ लगाते ही कुम्हला जाते हैं। बंटवारा हुआ और अनगिनत घायल लोगों ने उठकर अपने शरीर से खून पोंछ डाला और फिर सब मिलकर उन लोगों की ओर आकर्षित हो गए जिनके शरीर तो स्वस्थ थे लेकिन दिल घायल थे। गली गली मोहल्ले मोहल्ले फिर बसाओ कमेटियां बन गई थी और शुरू शुरू में बड़े परिश्रम के साथ कारोबार में बसाओ, धरती पर बसाओ, घरों में बसाओ प्रोग्राम शुरू कर दिया गया था। किंतु एक प्रोग्राम ऐसा था जिसकी ओर किसी ने ध्यान नहीं दिया। वह प्रोग्राम भगाई हुई औरतों के संबंध में था, जिसका नारा था दिल में बसाओ। और नारायण बाबा के मंदिर और उसके आसपास बसने वाली पुरातन पंथी दल की ओर से इस प्रोग्राम का बड़ा कड़ा विरोध हो रहा था। इस प्रोग्राम को व्यवहारिक रूप में लाने के लिए मंदिर के पास मोहल्ला मुल्ला शूकर में एक कमेटी बन गई और ग्यारह वोटों के बहुमत से सुंदरलाल बाबू को उसका सेक्रेटरी चुन लिया गया। वकील साहब प्रधान हुए। चौकी कला के बूढ़े मुहर्रिर और मोहल्ले के दूसरे प्रतिष्ठित लोगों का विचार था कि सुंदरलाल से अधिक लगन से उस काम को और कोई ना कर सकेगा। शायद इसलिए कि सुंदरलाल की अपनी पत्नी भी इस दुर्घटना की चपेट में आ चुकी थी, जिसका नाम था लाजो, Lajwanti. चुनांचे प्रभात फेरी निकालते हुए जब सुंदरलाल बाबू और उनके साथी रसालू, नेकी राम आदि गाते हथ लाया कुमलानी Lajwanti दे बूटे, तो सुंदरलाल का कंठ एकदम भरा था और वे खामोशी के साथ चलते चलते लाजो के संबंध में सोचते, जाने वे कहाँ होगी, वे कभी आएगी या नहीं। और पथरीली सड़क पर चलते चलते उनके कदम लड़खड़ाने लगते। और अब तो ये हालत हो गई थी कि उन्होंने Lajwanti के संबंध में सोचना ही छोड़ दिया था। उनका दुख संसार का बन गया था। उन्होंने इस दुख से बचने के लिए अपने आप को लोक सेवा में डुबो दिया था। किंतु इसके बावजूद साथियों के स्वर में स्वर मिलाते हुए उन्हें इनका विचार जरूर आ जाता। मनुष्य का हृदय कितना कोमल होता है, जरा सी बात पर उसे ठेस लग सकती है। वे Lajwanti की बेल की तरह है, जिसकी ओर हाथ बढ़ाओ तो मुरझा जाए।
परंतु उन्होंने Lajwanti के साथ निर्ममता बरतने में कोई कसर न उठा रखी थी। वे उसे मौके बेमौके उठते बैठते खाते पीते लापरवाही दिखाते हुए साधारण सी बातों पर भी पीट दिया करते थे। और लाजो एक दुबली पतली देहाती लड़की थी। अधिक घाम देखने के कारण उसका रंग सांवला गया था। उसकी तबीयत में एक अजीब तरह की व्याकुलता थी, लेकिन उसकी व्याकुलता ओस की उस बूंद की तरह थी जो पराकाश के बड़े पत्ते पर इधर उधर ढुलकती रहती है। उसका दुबलापन उसकी अस्वस्थता की दलील न थी, उल्टे वे स्वास्थ्य की निशानी थी, जिसे देखकर भारी भरकम सुंदरलाल पहले तो घबराए, लेकिन जब उन्होंने देखा कि लाजो हर तरह का बोझ, हर तरह का दुख, यहाँ तक कि मारपीट तक को सहन कर लेती है, तो वह अपनी ज़्यादती क्रमशः बढ़ाते गए और उन्होंने उन सीमाओं का भी विचार न किया जहाँ पहुंचकर किसी मनुष्य का सब्र टूट सकता है। परंतु लाजो थी कि उन सीमाओं को धुंधलाने का सामर्थ्य प्राप्त कर चुकी थी। वह बहुत देर तक दुखी हृदय लेकर बैठ नहीं सकती थी, इसलिए बड़ी से बड़ी लड़ाई के बाद सुंदरलाल के केवल एक बार मुस्कुरा देने पर वे अपनी हंसी न रोक पाती और केवल इतना कह देती, अब की मारोगे तो मैं तुमसे कभी ना बोलूंगी। और साफ मालूम होता कि वे सारी मारपीट को एकदम भूल चुकी है। गांव की दूसरी लड़कियों की तरह वह भी जानती थी कि पति अपनी पत्नियों के साथ ऐसे ही व्यवहार किया करते हैं। यदि कोई पत्नी थोड़ी सी भी मुंहजोर होती है तो औरतें खुद ही नाक पर उंगलियां रखकर कहती, ये भी कोई मर्द है, दो हाथ की औरत को काबू में नहीं कर पाता। और ये मारपीट उनके गीतों में भी समा गई थी। खुद लाजो गाया करती थी, मैं शहर के जवान से शादी ना करूंगी, वे बूट पहनता है और मेरी कमर बड़ी पतली है। किंतु पहले ही अवसर पर लाजो ने शहर के एक छोकरे से लौ लगा ली, जिसका नाम था सुंदरलाल, जो एक बारात के साथ Lajwanti के गांव चला आया था और जिसने उस बारात के दूल्हे के कान में केवल इतना कहा था, तेरी ये साली तो बड़ी नमकीन है यार, बीवी भी चटपटी होगी। और Lajwanti ने सुंदरलाल की इस बात को सुन लिया था और वह शायद ये भूल गई थी कि सुंदरलाल ने कितने बड़े बड़े और भद्दे बूट पहन रखे हैं और उसकी अपनी कमर कितनी पतली है। प्रभात फेरी के समय ऐसी बातें सुंदरलाल को याद आती और वह यही सोचती, एक बार, केवल एक बार लाजो मिल जाए तो सचमुच ही मैं उसे दिल में बसा लूं और लोगों को बता दूं कि उन बेचारी औरतों के जाने में उनका कोई दोष नहीं है, दंगों की दुर्घटनाओं का शिकार हो जाने में उनकी कोई गलती नहीं, और ये समाज जो इन मासूम और निर्दोष औरतों को स्वीकार नहीं करता, उन्हें अपनाता नहीं, वह तो गला सड़ा समाज है जिसे मिटा देने में ही भला है।
वे भगाई हुई औरतों को घर में आबाद करने के विचार में निमग्न रहते और उन्हें उस पद पर आसीन देखना चाहते जो घर में किसी भी औरत, किसी भी माँ, बेटी, बहन या पत्नी को शोभा देता है। दिल में बसाओ प्रोग्राम को व्यवहारिक रूप में लाने के लिए मोहल्ला मुल्ला शुकर की इस कमेटी ने कई प्रभात फेरियां निकाली। सुबह चार पाँच बजे का समय इसके लिए बड़ा उपयुक्त होता था। न लोगों का शोर, न सभाइयों की उलझन। रात भर चौकीदारी करने वाले कुत्ते तक बुझे हुए तंदूरों में सिर देके पड़े होते थे। अपने अपने बिस्तरों में दुबके हुए लोग जागकर केवल इतना कहते थे, ओह वही मंडली है। कभी शांति और कभी क्रोध से वे बाबू सुंदरलाल का प्रचार सुना करते। वे औरतें जो बड़ी हिफाजत से इस बार पहुंच गई थी, गोभी के फूलों की तरह फैली पड़ी रहती और उनके पति या संबंधी डंठलों की तरह अकड़े पड़े पड़े प्रभात फेरी के शोर पर भुनभुनाते हुए चले जाते। या कहीं कोई बच्चा थोड़ी देर के लिए आंखें खोलता और दिल में बसाओ कि फरियादी और करुण प्रचार को एक गाना समझकर फिर सो जाता। लेकिन सुबह के समय कान में पड़ा हुआ शब्द अकारत नहीं जाता। वे सारे दिन एक गूंज की तरह दिमाग में चक्कर लगाता है। कभी कभी तो आदमी उसके अर्थ को ना समझकर भी गुनगुनाता चला जाता है। इसी स्वर में मन में घर कर जाने की बदौलत ही था कि उन्हीं दिनों जब मिस मृदुला साराभाई पाकिस्तान से भगाई हुई स्त्रियां बदले में भारत लाई, तो मोहल्ला मुल्ला शुक्र कुछ आदमी उन्हें फिर से बसाने के लिए तैयार हो गए। उनके भाई बंधु शहर से बाहर चौकी कला पर उनसे मिलने के लिए गए और बेचारी अबला स्त्रियां और उनके भाई बंधु कुछ देर एक दूसरे को देखते रहे और सिर झुकाकर अपने बर्बाद घरों को आबाद करने के काम पर चल दिए। रसालू, नेकीराम और सुंदरलाल बाबू कभी महेंद्र सिंह जिंदाबाद और कभी सोहनलाल जिंदाबाद के नारे लगाते और वे नारे लगाते रहे इतना कि उनके गले सूख गए। लेकिन भगाई हुई स्त्रियों में से कुछ ऐसी भी थी जिनके पिता, माँ, बाप, बहन और भाइयों ने उन्हें पहचानने में असमर्थता प्रकट कर दी थी। आखिर वे मर क्यों नहीं गई? अपनी मर्यादा और लाज को बचाने के लिए उन्होंने विष क्यों नहीं पी लिया? कुओं में छलांग क्यों ना लगा दी? वे कायर थी जो इस प्रकार जीवन से चिपटी रही। सैकड़ों हजारों औरतों ने अपनी मर्यादा लुट जाने से पहले प्राण दे दिए।
किंतु उन्हें क्या मालूम कि वे जीवित रहकर कितनी बहादुरी से काम ले रही हैं और किस तरह वे पथराई निगाहों से मौत को घूर रही हैं। इस संसार को जहां उनके पति तक उन्हें नहीं पहचानते। फिर उनमें से कोई मन ही मन अपना नाम दोहराती है, सुहागवंती, सुहागवंती, और अपने भाई को उस भीड़ में देखकर आखिरी बार इतना सा कहती है, तू भी मुझे नहीं पहचानता बिहारी, मैंने तुझे गोदी में खिलाया है रे। और बिहारी चीख उठना चाहता है। फिर वह माँ बाप की ओर देखता है और माँ बाप अपने कलेजे पर हाथ रखकर नारायण बाबा की ओर देखते हैं और बहुत ही बेबसी के भाव में नारायण बाबा आकाश की ओर देखते हैं, जिसकी वास्तव में कोई यथार्थता नहीं है, जो केवल हमारी नज़र का धोखा है, जो केवल एक सीमा है जिसके पार हमारी निगाहें काम नहीं करती। लेकिन फौजी ट्रक में मिस सारा भाई जो स्त्रियां लाई थी उनमें लाजो नहीं थी। सुंदरलाल ने बड़ी निराशा से आखिरी लड़की को ट्रक से नीचे उतरते देखा और फिर उन्होंने बड़ी खामोशी और दृढ़ता से अपनी कमेटी की सरगर्मियों को बढ़ा दिया। अब वे सुबह ही के समय प्रभात फेरी के लिए नहीं निकलते, बल्कि शाम को भी वे जुलूस निकालने लगे और कभी कभी छोटी मोटी सभा भी करने लगे, जिसमें उस कमेटी के बूढ़े सभापति वकील कालिका प्रसाद सूफी खंखारों से मिले जुले भाषण दे दिया करते थे। और फिर नेकी राम भी कुछ कहने के लिए उठते, परंतु वे जितनी बातें कहते उनमें शास्त्रों और पुराणों का उदाहरण देते, इतना कि अपने और अपने सिद्धांतों के विरुद्ध भी बहक जाते। और इस प्रकार मैदान हाथ से जाता देखकर बाबू सुंदरलाल उठते, लेकिन वे दो वाक्यों से अधिक कुछ न कह पाते। उनका गला भर आता और उनकी आंखों से आंसू टपकने लगते और वे रुआंसे होने के कारण भाषण पूरा नहीं कर पाते, अपनी जगह पर बैठ जाते। सुनने वालों पर एक विशेष प्रकार का मौन छा जाता और सुंदरलाल के उन दो वाक्यों का असर, जो कि उनके दिल की गहराइयों से निकल कर आते थे, वकील कालिका प्रसाद सूफी के सार गर्भित उपदेशों के ऊपर छा जाता और लोग वहीं रोकर अपनी भावनाओं को शांत कर लेते, फिर खाली मन लिए घर लौट जाते। एक दिन कमेटी वाले शाम के समय भी प्रचार करने के लिए चले आए और होते होते पुरान पंथियों के दुर्ग में पहुंच गए। मंदिर के बाहर पीपल के एक पेड़ के आसपास सीमेंट के एक चबूतरे पर श्रद्धालु भक्तजन बैठे थे और रामायण की कथा हो रही थी। नारायण बाबा रामायण के लव कुश कांड का विभाग सुना रहे थे, जहां एक धोबी ने अपनी धोबिन को घर से बाहर निकाल दिया और उससे कह दिया कि मैं रामचंद्र नहीं, जिन्होंने इतने वर्ष रावण के साथ रह आने पर भी सीता जी को बसा लिया।
और राजा रामचंद्र जी ने महारानी सीता को अपने महल से निकाल दिया, उस हालत में जबकि वे गर्भवती थी। क्या इससे भी बढ़कर कोई राम राज्य का उदाहरण मिल सकता है? नारायण बाबा ने कहा, ये है राम राज्य जिसमें एक धोबी की बात को भी उतने ही महत्व की दृष्टि से देखा जाता था। कमेटी का जुलूस मंदिर के पास रुक चुका था और लोग रामायण की कथा और श्लोकों के अर्थ सुनने के लिए ठहर गए थे। सुंदरलाल ने आखिरी वाक्य सुना और कहा, हमें ऐसी रामायण नहीं चाहिए बाबा। चुप रहो जी, तुम कौन होते हो, खामोश। भीड़ में से आवाजें आई और सुंदरलाल ने बढ़कर कहा, मुझे बोलने से कोई नहीं रोक सकता। मिली जुली आवाजें आई, खामोश, हम नहीं बोलने देंगे। नारायण बाबा ने बड़ी मीठी आवाज में कहा, तुम शास्त्रों की मान मर्यादा को नहीं समझते सुंदरलाल। हाँ बाबा, सुंदरलाल ने कहा, इस संसार में बहुत सी बातें हैं जो मेरी समझ में नहीं आती, परंतु मैं सच्चा रामराज्य उसे समझता हूँ जिसमें मनुष्य अपने आप पर भी अत्याचार न कर सके। अपने आप तो अन्याय करना भी उतना ही बड़ा पाप है जितना किसी दूसरे पर करना। और आज भी भगवान राम ने सीता जी को घर से निकाल दिया है, इसलिए कि वे रावण के पास रह आई है। इसमें क्या दोष था सीता जी का? क्या वे भी हमारी बहुत सी माँ बहनों की तरह छल और कपट का शिकार ना हुई थी? इसमें सीता जी के सत्य और असत्य की बात है या राक्षस रावण के अत्याचार की बात है, जिसके दस सिर तो मनुष्य जैसे हैं और एक सबसे बड़ा सर गधे का है। आज हमारी सीता भी घर से निर्वासित कर दी गई है, सीता Lajwanti. और सुंदरलाल बाबू ने रोना शुरू कर दिया। रसालू और नेकीराम ने वे तमाम पोस्टर उठा लिए जिन पर आज ही स्कूल के लड़कों ने बड़ी सफाई से नारे काटकर चिपका दिए थे, और फिर वे सब बाबू सुंदरलाल जिंदाबाद के नारे लगाते हुए चल दिए। जुलूस में से एक ने कहा, महारानी सीता जिंदाबाद। एक और से आवाज आई, जय श्री राम। और नारायण बाबा की कथा अकारथ हो गई। बहुत से लोग जुलूस में शामिल हो गए, जिसके आगे आगे वकील कालिका प्रसाद और हुकुम सिंह चले जा रहे थे, अपनी बूढ़ी छड़ियों को जमीन पर पट पट मारते, एक हल्की सी आवाज़ करते हुए। उनके बीच में सुंदरलाल जा रहे थे और उनकी आंखों में आंसू बह रहे थे। आज उनके हृदय को बड़ी ठेस लगी थी और लोग बड़ी खुशी के साथ एक दूसरे के स्वर में स्वर मिलाकर गा रहे थे। हथ लाया कुमलानी Lajwanti दे बूटे।
अगली सुबह सुंदरलाल का दोस्त लालचंद, जिसे अपने असर और रसूख का प्रयोग करके सुंदरलाल और कालिका प्रसाद ने राशन डिपो दिलाया था, दौड़ा दौड़ा आया और अपने गाढ़े की चादर से हाथ बाहर कर बोला, बधाई हो बाबू सुंदरलाल। सुंदरलाल ने गुड़ तंबाकू में मिलाते हुए कहा, किस बात की बधाई लालचंद? मैंने लाजो भाभी को देखा है। सुंदरलाल के हाथ से चिलम छूट गई और मीठी तंबाकू फर्श पर फैल गई। कहाँ देखा है? उन्होंने लालचंद के कंधों को पकड़कर पूछा और जल्दी उत्तर न पाने पर झकझोर दिया। वागे की सरहद पर। सुंदरलाल ने लालचंद को छोड़ दिया और सिर्फ इतना कहा, कोई और होगी। लालचंद ने विश्वास दिलाते हुए कहा, नहीं भैया, वे लाजो ही थी, लाजो। तुम उसे पहचानते भी हो? सुंदरलाल ने फिर से मीठी तंबाकू को फर्श से उठाकर हथेली पर मलते हुए पूछा और ऐसा करते हुए उन्होंने रसालू की चिलम हुक्के पर से उठा ली और बोले, भला क्या पहचान है उसकी? एक गुदना ठोडी पर है, दूसरा गाल पर। हाँ, और सुंदरलाल ने खुद ही कह दिया, तीसरा माथे पर। वे नहीं चाहते थे कि कोई संदेह रह जाए और एकदम उन्हें Lajwanti के जाने पहचाने शरीर के सारे गुदने याद आ गए जो उसने अपने शरीर पर बचपन में गुदवाए थे। वे गुदने जो हल्के हल्के हरे हरे दानों की तरह थे, जो छुई मुई की बेलों के शरीर पर होते हैं, बिल्कुल उसी तरह उन गुदनों की ओर इशारा करते ही Lajwanti शर्मा जाती थी, जैसे उसके सारे भेद किसी को मालूम हो गए हों और किसी नामालूम खजाने के लुट जाने से वे दरिद्र हो गई है। और सुंदरलाल का शरीर एक अनजानी मोहब्बत और उसकी पवित्रता से सिहरने लगा। उन्होंने फिर से लालचंद को पकड़ लिया और पूछा, लाजो वाका कैसे पहुंच गई? लालचंद ने कहा, भारत और पाकिस्तान में औरतों का बदला हो रहा था ना। वाघा में सोलह औरतें पाकिस्तान में दे दी और उसके बदले में सोलह औरतें ले ली, लेकिन एक झगड़ा खड़ा हो गया। हमारे वॉलंटियर विरोध कर रहे थे कि तुमने जो औरतें दी हैं उनमें अधेड़, बूढ़ी और बेकार औरतें ज़्यादा हैं। इस झगड़े पर लोग इकट्ठे हो गए। उस समय उधर के वॉलंटियरों ने लाजो भाभी को दिखाते हुए कहा, तुम इसे बूढ़ी कहते हो? देखो जितनी लड़कियां तुमने दी हैं उनमें से एक भी बराबरी करती है इसकी। और वहाँ लाजो भाभी सभी नज़रों के सामने अपने गुदने छिपा रही थी। फिर झगड़ा बढ़ गया। दोनों ने अपना अपना माल वापस लेने की ठान ली। मैंने शोर मचाया, लाजो भाभी आ जाओ। मगर शोर मचाने पर हमारी फौज के सिपाहियों ने हमें मार मार कर भगा दिया।
और लालचंद अपनी कोहनी दिखाने लगा जहां उसे लाठी पड़ी थी। रसालू और नेकी राम चुपचाप बैठे रहे और सुंदरलाल कहीं दूर देखने लगा या शायद कुछ सोचने लगा। लाजो आई पर ना आई, और सुंदरलाल की सूरत से जान पड़ने लगा जैसे वे बीकानेर के तपते हुए हजारों मील के रेगिस्तान को फांद कर आए हैं और अब कहीं पेड़ की छांव में जबान बाहर लटकाए हाँफ रहे हैं और मुंह से इतना भी नहीं निकलता कि पानी दे दो। उन्होंने ऐसा अनुभव किया जैसे बंटवारे से पहले और बंटवारे के बाद की हिंसा अभी तक वैसी ही है, बल्कि और शक्ति पा गई है। सुंदरलाल अमृतसर की सीमा पर जाने की तैयारी कर रहे थे कि उन्हें लाजो के आने की खबर मिली। एकदम इस खबर के मिलते ही सुंदरलाल घबरा गए। उनका एक कदम फौरन दरवाजे की ओर बढ़ा, किंतु वे फिर पीछे लौट आया। उनका जी चाहता था कि वे रुक जाएं और कमेटी के तमाम प्लेकार्ड और पोस्टरों को बिछाकर बैठ जाएं और खूब जी भरकर रोएं, किंतु वहां भावनाओं का इस प्रकार प्रदर्शन मुमकिन नहीं था। उन्होंने अपने पुरुष के पुरुषत्व से खींचातानी की, प्रतिरोध किया और अपने डगों से धरती नापते हुए चौकी कला की ओर चल दिए। यही वह जगह थी जहां भगाई हुई औरतों की डिलीवरी दी जाती थी। अब लाजो सामने खड़ी थी और किसी आशंका से कांप रही थी। वे सुंदरलाल को जानती थी, उसके सिवा उन्हें कोई नहीं जानता था। वे पहले ही उसके साथ बुरा बर्ताव करते थे और अब जबकि वे पराए मर्द के साथ जीवन के कितने ही दिन बिताकर आई थी, न जाने क्या करेंगे। सुंदरलाल ने लाजो की ओर देखा। वे शुद्ध इस्लामी ढंग का काला दुपट्टा ओढ़े हुए थी और बायां पल्ला डाले हुए थी। आदत, केवल आदत, दूसरी आदतों में घुल मिल जाने और अपने पिंजरे से भाग जाने की आसानी थी। परंतु वे सुंदरलाल के संबंध में इतना अधिक सोच रही थी कि उसे अपने कपड़े बदलने और दुपट्टा ठीक से ओढ़ने की भी सुध न थी। वे हिंदू और मुसलमान के बुनियादी अंतर, दायां पल्ला बायां पल्ला के गुण दोष पर रखने में भी असमर्थ थी। अब वह सुंदरलाल के सामने खड़ी थी और कांप रही थी, एक आशा और निराशा के भय की भावना के साथ। सुंदरलाल को धक्का सा लगा। उन्होंने देखा Lajwanti का रंग पहले से कुछ निखर गया था और पहले की अपेक्षा स्वस्थ भी नजर आती थी। नहीं, वे मोटी भी हो गई थी। सुंदरलाल ने जो लाजो के संबंध में सोच रखा था वह सब झूठ था।
वे समझते थे दुख में खुल जाने के कारण Lajwanti बिल्कुल मरियल हो चुकी होगी और आवाज़ उसके मुंह से निकाले भी ना निकलती होगी। इस विचार से कि वे पाकिस्तान में बड़ी खुश रही है, उन्हें ठेस सी लगी, किंतु वे चुप रहे, क्योंकि उन्होंने चुप रहने की सौगंध खा रखी थी। यद्यपि वे नहीं जान पाए कि अगर वहाँ इतनी खुश थी तो चली क्यों आई। उन्होंने सोचा शायद भारत सरकार के दबाव के कारण उसे अपनी मर्जी से विरुद्ध यहाँ आना पड़ा है। किंतु वे एक चीज़ समझ नहीं सके कि Lajwanti का संवलाया हुआ चेहरा जर्दी लिए हुए था और कलेश, केवल कलेश के कारण उसके शरीर पर मांस ने हड्डियों को छोड़ दिया था। वे दुख की मार से मोटी हो गई थी और स्वस्थ भी नजर आती थी, लेकिन वे ऐसा मोटापा था जिसमें दो कदम चलने पर आदमी की सांस फूल जाती है। लाजो के चेहरे पर पहली निगाह पड़ने का प्रभाव कुछ अजीब सा हुआ, लेकिन अपने सारे विचारों का उन्होंने दृढ़ता से मुकाबला किया। और भी बहुत से लोग मौजूद थे। किसी ने कहा, हम नहीं लेते मुसलमान की झूठी औरत। उन सब लोगों और उन सारी आवाज़ों में घिरी हुई लाजो और सुंदरलाल अपने डेरे को जा रहे थे और ऐसा जान पड़ता था जैसे हजारों वर्ष पहले श्री रामचंद्र और सीता जी किसी नैतिक वनवास के बाद अयोध्या में प्रवेश कर रहे हों। और उधर एक और लोग खुशी से दीपमालाओं को सजा रहे थे और दूसरी ओर उन्हें इतनी तपस्या के कष्ट के बाद फल मिलने के सुअवसर पर बधाई दे रहे थे। Lajwanti के आ जाने पर भी सुंदरलाल ने उसी परिश्रम से दिल में बसाओ आंदोलन को जारी रखा। जो करनी कहनी थी उसे निभा दिया था और उन लोगों ने जिनको सुंदरलाल की बातों में खाली खुली भावुकता नजर आती थी, कायल होना शुरू कर दिया। लेकिन सुंदरलाल बाबू को किसी की परवाह और बेपरवाही की चिंता नहीं थी। उनके हृदय की देवी लौट आई थी। उनके दिल का घड़ा भर चुका था। सुंदरलाल ने लाजो की स्वर्ण मूर्ति को अपने मन मंदिर में बसा लिया था और खुद दरवाजे पर बैठकर उसकी पूजा करने लगे थे। लाजो, जो पहले भय से सहमी रहती थी, धीरे धीरे सुंदरलाल की उदारता देखकर खुलने लगी थी। सुंदरलाल Lajwanti को अब लाजो के नाम से नहीं पुकारते थे, वे उसे कहते थे देवी। और लाजो एक अनजानी खुशी से पागल हुई जाती थी। वे कितना चाहती थी कि सुंदरलाल से अपनी राम कहानी कह सुनाए। सुनाते सुनाते इतना रोए कि उसके सारे अपराध धुल जाए। लेकिन सुंदरलाल लाजो की वे बातें सुनना स्वीकार नहीं करते और लाजो अपने खुल जाने में भी एक प्रकार से सहमी रहती, अपनी इस चोरी में पकड़ी जाती। जब सुंदरलाल इसका कारण पूछते तो वह नहीं, यूं ही उहुं के सिवा कुछ ना कहती और सारे दिन के थके मांदे सुंदरलाल फिर ऊँघ जाते। हाँ, शुरू शुरू में एक बार सुंदरलाल ने Lajwanti के काले दिनों के बारे में केवल इतना सा पूछा था, कौन था वह? Lajwanti ने निगाहें नीची करते हुए कहा, जुम्मा। फिर अपनी निगाहें सुंदरलाल के चेहरे पर जमाए हुए कहना चाहती थी, लेकिन सुंदरलाल एक अजीब सी नज़रों से Lajwanti के चेहरे की ओर देख रहे थे और उसके बालों को सुलझा रहे थे। Lajwanti ने फिर आंखें नीची कर ली और सुंदरलाल ने पूछा, अच्छा व्यवहार करता था वह? हाँ। मारता तो नहीं था? Lajwanti ने अपना सिर सुंदरलाल की छाती से सटाते हुए कहा, नहीं तो। और फिर बोली, उसने मुझे कुछ नहीं कहा, यद्यपि वे मारता नहीं था, परंतु उससे अधिक मुझे डराता था। तुम मुझे मारते थे, पर मैं तुमसे डरती नहीं थी। अब तो ना मारोगे? सुंदरलाल की आंखों में आंसू छलक आए और उन्होंने बड़ी लज्जा और दुख भरे स्वर में कहा, नहीं देवी, अब नहीं मारूंगा, कभी नहीं मारूंगा। देवी, Lajwanti ने सोचा और वे आंसू बहाने लगी। और उसके बाद Lajwanti सब कुछ कह देना चाहती थी, लेकिन सुंदरलाल ने कहा, जाने दो बीती बातें, उसमें तुम्हारा क्या अपराध है? इसमें अपराध है हमारे समाज का, जो तुम जैसी देवियों को उनका पद नहीं सौंपता। इसमें वे तुम्हारी हानि नहीं करता, खुद की हानि करता है। और Lajwanti की मन ही मन में रह गई, कह ना सकी सारी बात, चुपकी दुबकी पड़ी रही, अपने शरीर की ओर देखती रही, जो कि बंटवारे के बाद अब देवी का शरीर हो गया था। वह शरीर Lajwanti का शरीर नहीं था। वह खुश थी, बहुत खुश थी, बहुत खुश, लेकिन एक ऐसी अजीब सी खुशी जिसमें आशंका और भय की पुट थी। और कई बार वह लेटी लेटी अचानक चौंक कर बैठ जाती, जैसे अत्यधिक खुशी के क्षण में कोई आहट पाकर एकाएक आकर्षित हो जाए। और अंत में जब बहुत दिन बीत गए तो खुशी का स्थान दुख ने ले लिया। इसलिए नहीं कि बाबू सुंदरलाल ने फिर वही पुरानी पशुता दिखाई थी, बल्कि इसलिए कि वे लाजो से बहुत अच्छा सलूक करने लगे थे, ऐसा सलूक जिसकी लाजो को आदत नहीं थी। वे सुंदरलाल की वही पुरानी लाजो हो जाना चाहती थी जो गाजर से लड़ पड़ती, मूली से मान जाती। किंतु अब लड़ाई का सवाल ही नहीं था। सुंदरलाल ने उसे ये अनुभव करा दिया था कि जैसे वे Lajwanti कांच की कोई चीज़ है जो छूते ही टूट जाएगी।
और लाजो दर्पण में अपने को सिर से पांव तक निहारती और अंत में इस निर्णय पर पहुंचती कि वे और तो सब कुछ हो सकती है, परंतु लाजो नहीं बन सकती। वह बस गई पर उजड़ गई। सुंदरलाल के पास उसके आंसू देखने के लिए ना आंखें थी, ना आहें सुनने के लिए कान। मोहल्ला मुल्ला शुकर में सबसे बड़े सुधारक खुद भी न जान सके कि मनुष्य का हृदय कितना कोमल होता है। प्रभात फेरियां निकलती रही। रसालू और नेकीराम के साथ मिलकर वे एक मशीन आवाज में गाते रहे। हथ लाया कुमलान नी Lajwanti दे बूटे।